हाई फ्रेंट्स मैं पटेल वीमल आपका स्वागत करता हूँ आपके चैनल बज्जित बड़ इंडिया में तो फ्रेंट्स आज में अपने बजिरी तोतों की थोड़ी पोग्रेस बताना चाहता हूँ मैंने मेरे लास्ट वीडियो में बताया था कि मेरी जो फिमेल है वो बार बार मटकों में जा रही है तो मुझे लगता है बहुत जल्दी अंडे देंगी तो फाइनल याद मैंने चेक किया तो दोनों मटके में एक एक अंडा दे दिया है और यह उपर वाला जोड़ा है इसमें भी चार अंडे दिये थे ले इंसे एक बच्चा भी निकाला था लेकिन बात में वो मरा हुआ था और अभी तीन अंडे है पर वो मुझे खराब लग रहे है आपको दिखाता हूं अभी इसमें अभी तीन अंडे है जो काफी खराब हालत में मुझे लग रहे है तो मुझे निकालेंगे तो मैं आपको नीचे में दिखाता हूं यह मटके अच्चे कर रहता हूं इसमें अंडा रखा है तो यह फ्रेंच यह देखे यह देखे फ्रेंच एक अंडा दे दिया इस फ्रिमेल ने मेरे दोस्त के घर से लाने के अभी एक महिना भी पुरा नहीं वा और महिने के अंदर-अंदर इन लोगों ने ब्रेट कर दी मैंने सोचा नहीं था ठीक से जोडा भी नहीं बना था मैंने अलग से यह जोनों को इसने भी एक अंडा देडिया है, यह female में नहीं खरीद के लाए था, मेरी smell की female मर गई थी तो इन नहीं female है, और लाने के के इतनी जो दस दिन में अंडा देडिया है, तो अभी तो अभी फ्रेंस हमारे तोटों को सौप फूड देने का टाइम है मैं सौप फूड में मक्काई देता हूं यह मक्काई मेरे बजरितों के बहुत पसंद करते हैं और बहुत जल्दी खा जाते हैं यह थोड़े-थोड़े टुकड़े करके हम सारे केज में अभी रख देंगे सब में हम थोड़ा-थोड़ा रख देते हैं यह पूरे का पूरा खा जाएंगा यह मक्का यह दोतों के सहत के लिए बहुत अच्छा है मैं हफ्ते में दो-तीन बार तो इसको देता ही हूं इस केज में भी दे देंगे अभी मैं मटकी में से जो अंडे वो चेक करूँगा वो खराब हो गए तो निकाल दूँगा और मटकी को भी बार निकाल दूँगा इसको थो एकद महीने के लिए रिस देता हूं क्योंकि बहुत टाइम से ब्रीट कर रहे हैं यह हमारा अलग से केजे इसमें पांच पठे हैं इनमें से तीन मेले वो अडल्ट हो चुके उनकी फिमेल भी लानी है तीन फिमेल लाओंगा और आपके साथ सेर करूंगा अभी तो हमारे यह बारिस बहुत आ रही है तो इसलिए मैं जाने पा रहा हूं जैसे ही बारिस बंदोगी तो मैं फिम कुछी मिन्टों में सारा खतम भी कर देंगे अगया है यह पठे है तो थोड़ा डरते हैं मुझे यह देखिए यह नीचे खाने आ गए मैं इनके एकदम पास खाड़ा हूं फिर भी डर ने रिये बहुत आरम से खा रहे है कि यह बहुत प्संद करते हैं मक्वाई को कि यह फिरेंस हमारा मिट्टू है रिंगनेक का पेलोट से यह हमेसा नीचे ही में रखता हूं लेकिन आज उपर टेरेस पर लेका आया हूं इससे इसे भी मक्वाई देदेंगे इसे मक्वाई मैंने इसको दिखाई है तो यह कैसे नीचे दोड़ के खाने के लिए आ रहा है यह देखे फ्रेंस यह बोलता भी है लेकिन कोई सामने आया तो चूप हो जाता है अकेले में बहुत बोलता रहता है सीटी बजाता है तो इसको भी मक्वाई देंगे भी तो यह देखे फ्रेंस यह छोटा सा मेरा सेट अप है मेरा छट के उपर पहले तो हमारा छोटा सा घर तो निचे रखता था अभी घर बनाए तो उपर टेरस पे इसको रखता हूं में अलग से इसके लिए जगा बनाई थी और यहां मैं कोलोनी बनाना की सोच रहा हूं तो उपर यह अभी तो हमारा सोटा सेट अप है तो इसको हम थोड़ा बड़ा भी करेंगे तीरे तीरे तो बस यहीं छोटा सा प्रोग्रेस आपको बताना था फ्रेंड्स दो चलिए अगले वीडियो मिलते हैं अगर दोस्तों मेरा वीडियो आपको पसंद आ रहा होगा तो मेरे वीडियो को लाइक करें कॉमेंट करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे यह मेरे नए वीडियोर से नए जो देख रहे हैं तो वो भी मेरे वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कर दे तो फ्रेंट्स जल्दी है अगले वीडियो में मिलेंगे मैं नई फिमेल लाऊंगा तब अभी वीडियो बनाऊंगा और आपके साथ सेर करूंगा तो फ्रेंट्स अईलते ली मेरे रे जाल को सब्सक्राइब कर दे तो जाता है झाल झाल